ब्रिक के बाद आपका स्वागत हैं परदेश में कॉंगरिस पार्टी दोरा नव न्यूकत परवेक्षकों की न्यूकती पर कॉंगरिस के अंदर ही अब खल बली मची हुई है अपने ही निताओं के दोरा की जा रही टी का टिपनी पर प्रदेश कॉंग्रेस प्रवक्ता प्रेम कॉशल ने कारेकरताओं को ऐसा ना करने की नसीहत दी है प्रेम कॉशल ने कहा है कि कोई प्रवेक्षकों की न्यूक्टी पर टीका टिपनी करता है तो ऐसे कारेकरताओं के खिलाफ पार्टी अनुशाशन हीनता का काम माना जाएगा प्रदेश में कॉंग्रिस के नव न्यूक्ट परवेक्षकों की न्यूक्ति पर कॉंग्रिस के अंदर मची खलबली और अपने ही नेताओं के द्वारा की जा रही टीका टिपनी पर प्रदेश कॉंग्रिस परवगता प्रेम कॉशल ने कॉंग्रिस कारेकरताओं को ऐसा ना कर अगर कोई इन निक्तियों पर उंगली उठाता है तो ऐसा करना अनुशाशन हीनता माना जाएगा। ओ Verfügung तो ये कहा गया है कि बिभिन बिधान सबाक शेत्रों में जाकर वहां के जो स्थापित बिधाइक हैं उनसे बात करके और दूसरे जो हमारे कोपे पंचायत समिति की लोग है जिरीपरशित के लोग है पंचायतों के लोग हैं चूदमीन से जुड़े होगे जो लोग हैं च साथ बातचीत करके संक्ठन को एक नया सरूप देने की कोशिश और प्रयास जो है वो करने को कहा गया और वो काम ही प्रवेक्षक करेंगे इसमें किसी को चिंतित होने की वश्यक्ता नहीं है और जो निक्तियां की हैं उनका पूरे का पूरा अधिकार हमारा कॉंगर्स जानकारी में है यह जो कदम है हमारे प्रदेश कॉंगर्स का द्यक्रार करता इसमाचार मत्रों के माध्यम से कोई नेग्टि बयान बाजली करता है उसको अन्शाशन हींता माना जाएगा और पार्टी मैं किसी भी इससतर पर अन्शाशन हींता बरदाश नहीं की जाएगी जुआबों के नतीजे जो हैं बड़े अश्चरे जनक रहे हैं अश्चरे चगित करने वाले रहे हैं दो हजार बाई अब हमारा लक्षा ही माचल परदेश के अंदर कॉंगर्स की सिरकार बने इस दिशा में कॉंगर्स पार्टी को काम करना है और इसके लिए जमीन से लेकर ज करने अबश्चरे जिए एसकंवर्णिया है